दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे ms excel में data validation का यूज क्या है और हम कैसे data validation का यूज करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं rajneeshmishra, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल primemotivationtech। और दोस्तों, अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको जो भी हम वीडियोस प्रोवाइड करें वो वीडियोस आपको उपलब्ध होते रहें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले देखिए, समझते हैं data validation का यूज क्या है। देखो, आपको डेटा टैब में ये data validation का ऑप्शन मिलता है, राइट। ये बहुत ही यूजफुल ऑप्शन आपको मिलता है। data validation के यूज करके हम किसी भी सेल में या किसी भी रो कॉलम में हम गलत वैल्यू इंटर करने से रोक सकते हैं। जैसे देखिए, मेरे पास ये जो आ, मैंने यहाँ पर कुछ यहाँ बॉर्डर इतने एरिया में लगा के रखा है। देखिए यहाँ पर मैंने data validation के यहाँ ऑलरेडी यूज करके रखा है। जैसे यहाँ पर ये देखिए, मैं किसी भी सेल पर अगर क्लिक कर रहा हूँ तो इस तरीके से सजेस्ट कर रहा है कि यहाँ पर मुझे प्रैक्टिकल मार्क्स फिल करना है और यहाँ सजेस्ट भी कर रहा है, देखिए मैसेज भी दे रहा है, please fill student practical marks here, right. मैं इनमें किसी भी सेल पे ऐसा इस तरीके से क्लिक कर रहा हूँ तो ये मुझे बता रहा है। और मैंने गलत वैल्यू इंटर करने से कैसे रोकेगा, देखिए देखिए मैंने यहाँ कुछ कंडीशन दिया, क्या कंडीशन दिया अभी मैं बता रहा हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर 50 टाइप किया, ये एक्सेप्ट कर लिया। मैंने 40 टाइप किया, इस तरीके से एक्सेप्ट कर रहा है। अगर मैंने यहाँ पर 60 टाइप किया और इंटर किया तो ये देखिए मुझे मना कर रहा है, यहाँ पर बता रहा है इनवैलिड मार्क्स, ये इस बॉक्स में का पॉपअप बॉक्स है आपके सामने, और यहाँ पर बता रहा है इनवैलिड मार्क्स, और ये बता रहा है, मुझे सजेस्ट कर रहा है कि type practical marks between 30 to 50, मतलब मुझे कह रहा है कि मुझे यहाँ जो वैल्यू है वो क्या इंटर करना है, 30 टू 50 के बीच की, राइट। तो कुल मिला के पहले भी सजेस्ट कर रहा है, और अगर मैं गलत मार्क्स फिल कर रहा हूँ तो बता भी रहा है कि ये इनवैलिड है और मुझे किस क्राइटेरिया में कहाँ किसके अंडर मुझे क्या वैल्यू फिल करना है सेल में वो भी ये सजेस्ट कर रहा है। मतलब अगर मैं 30 टू 50 के बीच में वैल्यू फिल करूंगा, अगर मैंने यहाँ पर 30 फिल किया तो एक्सेप्ट कर लेगा, 35 फिल किया तो एक्सेप्ट कर लेगा। अगर मैं 30 से कम टाइप करता हूँ, मैं 20, तो भी ये मना कर देगा इस तरीके से, क्योंकि यहाँ मैंने क्राइटेरिया लगा दिया है कि यहाँ जो वैल्यू फिल करना है मुझे वो 30 टू 50 के अंदर ही करना है। तो चलिए हम सीखते हैं कि आखिर इस काम को हम कैसे करेंगे। तो मैंने सेम यहाँ पर भी ये कॉपी करके यहाँ रख लिया है। अब चलिए हम शुरू करते हैं कि data validation के आखिर हम ये सब कैसे करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिएगा, इसके बिल्कुल मत कीजिए, जिससे आपको प्रॉपर समझ में आ जाए। तो सबसे पहले करना क्या है दोस्तों आपको कि जहां पर आपको data validation का यूज करना है जिस रेंज में, उस रेंज को आप इस तरीके से सेलेक्ट करें सबसे पहले। देन उसके बाद आप डेटा टैब में आपको ऑप्शन मिलेगा data validation का, आप देख सकते हैं data validation का ऑप्शन मिल रहा है। आपको data validation पे जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये data validation का एक डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले हो रहा है, राइट। यहाँ पर आपको देखिए एक ऑप्शन मिल रहा है सेटिंग का, दूसरा इनपुट मैसेज का और तीसरा एरर अलर्ट का। तो सबसे पहले हम सेटिंग पर जाते हैं। सेटिंग पर जाकर के आप क्राइटेरिया डिसाइड कर लेना। मैंने यहाँ पर अलाउ की जगह पर मैंने एनी वैल्यू की जगह पर मैंने होल नंबर ले लिया है, राइट। और आप अपनी जरूरत के हिसाब से आप डेसिमल लिस्ट या डेट भी ले सकते हैं। मैंने होल नंबर लिया, राइट, क्योंकि मुझे यहाँ पर नंबर फिल करना है तो मैंने होल नंबर सेलेक्ट किया है। देन उसके बाद देखिए डेटा में आप यहाँ पर जैसे मैंने बिटवीन अभी चूज कर रहा हूँ, मुझे 30 टू 50 के बीच में करना है। अगर आपको किस वैल्यू के बराबर वैल्यू इंटर ना करे या किस से बड़ी वैल्यू इंटर करे, किस से छोटी वैल्यू इंटर करे, लेस देन ग्रेटर देन, आप अपनी कंडीशन के अकॉर्डिंग यहाँ से आप फंक्शन चूज कर सकते हैं। तो मैंने बिटवीन चूज कर लिया है। इसके बाद जैसे बिटवीन चूज किया तो मुझे यहाँ पर मिनिमम और मैक्सिमम दो वैल्यू इंटर करना है। मतलब कि मुझे इस रेंज में, ये जो हमारी रेंज है, इस रेंज में मुझे किस क्राइटेरिया में वैल्यू इंटर करना है। तो मैंने मिनिमम वैल्यू यहाँ पर टाइप कर दिया है 30 एंड मैंने यहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू में टाइप कर दिया मैंने 50, राइट। तो ये मैंने सबसे पहले क्राइटेरिया डिसाइड कर लिया है कि मुझे 30 टू 50 के बीच में वैल्यू इंटर कराना है इस सेल में, राइट। देन उसके बाद आप इनपुट मैसेज में जाएं। इनपुट मैसेज मतलब जैसे अभी मैं जब यहाँ क्लिक कर रहा था आपको दिख रहा था कि क्या फिल करना है। तो पहले मैं यहाँ पर टाइटल टाइप कर दे रहा हूँ, जैसे मैंने कर दिया, सॉरी, ये मैंने टाइप कर दिया प्रैक्टिकल मार्क्स, राइट। देन उसके बाद आप इनपुट मैसेज में यहाँ पर लिख सकते हैं, आप मैसेज दे सकते हैं कि आपको क्या टाइप कराना है, राइट। जैसे कि मैंने टाइप कर दिया type practical marks here, right. तो ये मैंने मैसेज टाइप कर दिया है। अब इसके बाद अगर मैं गलत वैल्यू इंटर करूं, देखिए यहाँ पर इनपुट मैसेज में आप वो मैसेज टाइप करते हैं जो आपको यहाँ शो कराना है। आपको पहले से यहाँ शो करता रहे कि आपको क्या डेटा यहाँ पर फिल करना है, राइट। और एरर अलर्ट का यूज होता है कि हमें अगर मैं गलत वैल्यू इस क्राइटेरिया से बाहर वैल्यू अगर फिल करूं, ये जो मैंने क्राइटेरिया डिसाइड किया है, अगर मैं इस क्राइटेरिया से बाहर कोई 30 से कम या 50 से ज़्यादा नंबर टाइप करूं तो क्या मैसेज दे मुझे। तो एरर अलर्ट पे जा करके हम यहाँ से स्टाइल चूज कर सकते हैं, स्टॉप, वार्निंग, इन्फॉर्मेशन जो भी चूज करना है। जैसे मैंने वार्निंग चूज कर लिया, राइट। देन टाइटल, तो अगर मैं गलत वैल्यू टाइप करूं तो क्या बताया, तो मैंने टाइप कर दिया इनवैलिड मार्क्स, तो ये मैंने टाइप कर दिया यहाँ पर टाइटल में। देन उसके बाद मुझे ये सजेस्ट करे कि अगर इनवैलिड मार्क्स है तो मुझे क्या वैलिड मार्क्स हमारे लिए क्या होगा, क्या टाइप करना मुझे। तो मैंने कर दिया यहाँ पर type, sorry, type marks between 30 to 50, right. तो ये मैंने मार्क टाइप कर दिया यहाँ पर कि अगर मैं गलत वैल्यू इंटर करूँ इस सेल में तो वो मुझे सजेस्ट करे कि मैंने क्या गलत टाइप किया, मुझे कहाँ से कहाँ तक के बीच का मार्क्स फिल करना है, क्या फिल करना है, राइट। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से अलर्ट एरर टाइप कर सकते हैं, यहाँ पर इनपुट मैसेज दे सकते हैं और सेटिंग, ये तीनों चीज़ें आपको प्रॉपर फिल करना है और देन आपको इसको ओके कर देना है। देखिए जैसे आप ओके करेंगे और आपका काम कंप्लीट हो चुका है। देखिए यहाँ पर आ गया ये प्रैक्टिकल मार्क्स, ये शो करने लगा आपको मैसेज, राइट, इस तरीके से।
और अगर आप देखिए हम यहाँ पर अगर फोर्टी फाइव टाइप कर रहे हैं तो इस तरीके से ये ले पा रहा है मार्क्स हमारा। अगर मैं यहाँ पर ज़्यादा फिफ्टी से ज़्यादा वैल्यू टाइप करूँगा, मैंने फिफ्टी टू टाइप के और इंटर करूँगा तो ये देखिए मैसेज हमें प्रोवाइड कर रहे हैं, बता रहे हैं इनवैलिड मार्क्स और यहाँ पर सजेस्ट कर रहा है कि type marks between thirty to fifty, right. अगर मैं यहाँ पर जैसे टाइप करूँगा थर्टी टू, ये फिर एक्सेप्ट कर लिया। अगर मैं थर्टी से कम वैल्यू टाइप करूँगा, देखिए मैंने टेन टाइप किया, थर्टी से कम है, ये फिर से ये मना कर रहा है, राइट। तो दोस्तों आपको समझ में आया कि हम data validation का यूज कैसे करेंगे और इसका यूज क्या है। दोस्तों इसी तरीके से नए नए वीडियोस देखने के लिए, नई नई चीज़ें सीखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।